दुनिया भर में करीबन 33 करोर लोग अस्थमा की विमारी से पीडित हैं और करीबन धाइलाग से भी जादा लोगों को हर साल अपनी जान गवानी पड़ती है अस्थमा की वज़े से आज हम इसी के बारे में बात करेंगे आज की वीडियो में हम बात करेंगे एस्थमा के एक्यूप्रेशर ट्रीट्मेंट के बारे में तो बहुत सिंपल तरीके से ये जाननी की कोशिश करते हैं कि होता क्या है एस्थमा ये फेफ़रों से डिलेंटेड एक बिमारी है और जिस परसन को एस्थमा की प्रॉबलम होती ह है उसकी जो सांस की डिलीए हैं उनमें स्वेलिंग हो जाती है सूजन आ जाती है जिसकी वज़ा से वो नेरो हो जाती है और उस परसन के लिए सांस लेना बहुत मुशक्किल हो जाता है तो यह है एस्थमा की प्रॉबलम हम जो आज बात कर रहे हैं आज क्न नियर्श की और उसको सांस लेने में तकलीफ है, मतलब कि वो इन्हेल नहीं कर पाता है, तो इसका मतलब एक्युप्रेशर के अनुसार है कि उसकी किड्मी यांग डेफिशिंट हो गई है, यहाँ पर जो हम क्रीटमेंट देंगे उस पॉइंट का नाम है के सेवन, यह पॉइंट हमें मिलेगा हमारी मिडल फिंगर पर तुवार्ड्स रिंग फिंगर, जहाँ पर मैंने यह ब्लैक डॉट लगा दिया है, आपको इस पर दो से तीन बार सॉफ्ट और डीप प्रेशर देना है, और यहाँ पर वियोल मेगनेट का येलो वाला पार्ट स्किन पर टच करा देना है, ट्रीटमेंट आप रात को लगा कर सो जाए और सुबह इसको खटा दे, दोनों हातों में लगाना है, लैप में भी और राइप में भी, करीबन आठ से दस घंटे आप इस ट्रीटमेंट को रोज लगाईए, तो जो आपकी ये दिक्कत थी कि आप गहरा सांस नहीं ले पा रहे हैं, उसमें आपको रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा, दूसरा सिम्टम है कि जिन लोगों को अस्थमा की प्रॉब्लम है, लेकिन उन्हें सांस छोड़ने में प्रॉब्लम होती है, एक्जेल करने में प्रॉब्लम है, तो एक्यूप्रेशर की अनुसार उनकी लंग्स में इनर्जी की कमी हो गई है, एल्यू नाइन नाम का पॉइंट, जो की हमारी इंडेक्स फिंगर पर मिलेगा, जो यह सबसे उपर वाला जॉइंट है, इस पर बाहर की तरफ, मैंने डॉट लगा दिया है, इस पर आपको सॉफ्ट और डीफ प्रेशर देना है, दो से तीन पर, लेफ्ट मे भी और राइट मे भी, और यहां पर आपको ब्योल मेगनिट का येलो वाला पार्ट, स्किन पर टेच करा देना है, और इस तरह से आप टेप को एपलाई कर लीजे, कहीं भी आपको ब्लै कलर नहीं लगाना है, वही ट्रीटमेंट रात को लगा कर सो जाए, और सुभा इसको हटा दें, करीबन आट से दस गहंटे के लिए, कुछ लोगों को चलने फिरने से, या फिर सीडिया चलने उतरने से, सांस फूलना शुरू हो जाता है, इसको कार्डियक एस्थमा कहते हैं, यहां पर हार्ट की इनर्जी में कमी होती है, तो इसके लिए जो हमारे पास सिंगल पॉइंट ट्रीट्मेंट है, उसका नाम है H5, यहां पर हमें इनर्जी को बढ़ाना होगा, इस पॉइंट की लोकेशन है, कि यह हमारी इंडेक्स फिंगर में मिलेगा, टुवाज्स मिडल फिंगर, जहां मैंने ये डॉट लगा दिया है, ब्लाक कलर का, आपको सॉफ्ट और डीप प्रेशर देना है, दो से तीन बार, और यहां पर ब्योन मेगनिट का येलो बाला पार्ट, स्किन पर टेच करा देना है, दोनों हातों में मिलेगा, हमें ये पॉइंट लेफ्ट में भी और राइट में भी, आज से दस घंटा आपको ये ट्रीट्मेंट लगा रहा है, नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं, अगर किसी को अचानक से एस्थमा का अटेक आजाए, तब हमें क्या करना है, वहाँ पर हम कहेंगे एक्यूप्रेशर की लेंग्विज में कि लंग्स की इनर्जी बढ़ जाती है, तो यहाँ पर जो हम पॉइंट लगाएंगे वहाँ हमें इनर्जी को घटाना होगा, पॉइंट का नाम है LU6, यह हमें मिलेगा हमारी इंटेक्स फिंगर पर टुबार्ज थम, तो देखिए जो यह बीच वाला जॉइंट से जरा सा उपर हमें यह पॉइंट मिलेगा, किसी को अगर सडर एस्थमा का अटेक आरा है, तब हमें यह पॉइंट यूज करना है, वाइट वाला पार्ट जो है, वो स्किन पर टेच करा देना है, लेफ्ट में भी और राइट में भी, इस पॉइंट को, रैट, कुछ लोगों को सीजन चेंज के टाइम एस्थमा परिशान करता है, जिसको कि हम एलर्जिक एस्थमा भी कहते हैं, इसके लिए जो हमारे पास सिंगल पॉइंट प्रीट्मेंट है, उसका नाम है AD2, डॉक्टर वॉल का पॉइंट है, मिडल फिंगर पर मिलेगा, टुबार्ट स रिंग फिंगर, जहां मैंने ये ब्लाइक डॉट लगा दिया है, ये पॉइंट हमें साइड में मिलते हैं, डॉक्टर वॉल के आप दो से तीन बार प्रेशर दीजिए, और यहां पर भी हमें वियोल मेंट का वाइट बाला पार्ट स्किन पर टेच करा देना है, लेफ्ट और राइट दोनों हाथों में आपको इस पॉइंट को लगाना है, जब सीजन चेंज का टाइम है तो आप इसको हर दिन यूज कीजिए, आपकी इस प्रॉब्लम में आपको रिलीफ मिलेगा, तो आज हमने अलग-अलग सिंटम के अलग-अलग ट्रीटमेंट बताए, एस्थमा के एक्यूब्रेशर के अनुसार, आप इन ट्रीटमेंट्स को यूज कीजिए, इनका फायदा उठाईए और लोगों के साथ भी शेयर कीजिए, ऐसे ही करीबन चार सो से भी जाधा प्रॉब्लम की ट्रीटमेंट्स इन बुक्स में दीए हुए हैं, जो कि डिवाइन केर की ट्रीटमेंट्ट्स हैं, इसमें ट्रीटमेंट्स हाथ पर ही दिखाया हुआ है, जैसे मैंने आपको अभी दिखाया, और सिंगल को इन ट्रीटमेंट बताए हैं वियोल मेगनेट की हेल्प से तो आप इन ट्रीटमेंट को यूज करके अपनी 400 से भी जादा प्रॉबलम को बहुत आसानी से हैंडल कर सकते हैं और इनका एक कॉंबो बन जाता है डिवाइन एक्युप्रेशर किट के साथ तो आप अगर इन बुक्स को ही आडर करना चाहते हैं तो वॉल्म 1 प्लस वॉल्म 2 की कॉस्ट है 1000 रुपे और जो इनका कॉंबो है वो बनता है 1675 रुपे का जिबकि इस किट की कॉस्ट अलग से 900 रुपीज है आपको यहां पर एक डिसकाउंट मिल जाता है अगर आप इनको खरीदना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट divinecareofficial.com पर जाकर इने और कर सकते हैं तो आज की वीडियो में एस्थमा के बारे में बहुत अच्छी जानकारी दी गई है आप इनको यूज कीजिए अगर आपको इनकी जरुत है नहीं तो उन लोगों तक जरूर पहुचाईए जिनको इसकी जरुत है आज की वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद